हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आपके अपने YouTube channel vegetable gardening ajay पे। आज हम आपसे बात करेंगे गुलदाउदी प्लांट में जो जो प्रॉब्लम होता है उसके बारे में। तो इनमें कौन-कौन सा प्रॉब्लम कॉमन होता है, उसको कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, क्योंकि हमसे हमारे व्यूअर जो है अधिकतर पूछते हैं कि सर सर्दी का सीज़न आ चुका है, इस टाइम हम अपने गुलदाउदी के प्लांट को कैसे केयर करेंगे, क्योंकि हमारे जो गुलदाउदी के प्लांट है उसमें से बर्ड्स तो कुछ इस तरीके का बना हुआ है, लेकिन जो है वो अच्छी तरीके से प्रॉपर तरीके से खिल नहीं रहा। ये सबसे बड़ा कॉमन प्रॉब्लम होता है गुलदाउदी प्लांट में। दूसरा इसका कॉमन प्रॉब्लम होता है कि इनकी पत्तियां जो है सूख करके कुछ इस तरीके के झड़ जाते हैं, तो इसकी प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉर्ट आउट करेंगे। तीसरा प्रॉब्लम ये आता है कि सर हमने गूगल पे फ़ोटो देखा या फिर किसी भी गार्डनर के पास फ़ोटो देखा है, उसका जो गुलदाउदी का प्लांट है वो हमेशा भरा हुआ रहता है, उसमें बहुत सारे बर्ड्स आते हैं। तो वो किस तरीके से फॉलो करते हैं, किन चीज़ों को फॉलो करते हैं जैसे उनके गुलदाउदी के प्लांट हमेशा फूलों से भरा रहता है। तो ये तीन चीज़ आज मैं कंप्लीट इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो एक एक करके सारे टिप्स को मैं आपके साथ शेयर करूँगा। यदि आप कंप्लीट इस वीडियो को देखिएगा तो आपका सारा नॉलेज आपको इस वीडियो पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहला बात जो करेंगे कि गुलदाउदी के प्लांट का जो बर्ड्स होता है वो प्रॉपर तरीके से ओपन क्यों नहीं होता है, क्यों पूरी तरीके से ये खिल नहीं पाता है। तो इसका सबसे पहला बड़ा रीज़न आता है कि इसमें किसी भी प्रकार के आप बर्ड्स को ध्यान से देखिए, क्या उसमें किसी भी तरह के ब्लैक टाइप का एंड्स तो नहीं लगे हुए हैं, चींटी तो नहीं लगे हुए हैं। यदि चींटी आपके कली पे लगे हुए हैं, बर्ड्स पे लगे हुए हैं, तो वो प्रॉपर तरीके से खिलने के लिए नहीं देता है। तो सबसे पहले आप कोशिश कीजिए कि यदि आपके बर्ड्स में चींटी है तो उसको जो है अच्छे से वॉश करके हटा दीजिए। तो किस तरीके से वॉश करके हटाएंगे मैं अभी करके आपको दिखाऊंगा। उसी तरीके से जस्ट आपको करना है ताकि यदि कली पे चींटी वगैरह हो तो वो अच्छी तरीके से निकल जाए, जिससे कि वो प्लांट को खिलने में मदद करे। तो किस तरीके से स्प्रे करना है सबसे पहले मैं आपको करके दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है उसका सॉर्ट आउट मैं आपको बताता हूँ। स्प्रे करने के लिए मैं यहाँ पे इस तरीके का स्प्रे बोतल का यूज करूँगा, जिससे कि हमारे एंट बिल्कुल निकल जाए। तो सबसे पहले ये जो बर्ड्स है इसके अंदर आप अच्छी तरीके से स्प्रे करेंगे ताकि इसके अंदर जो भी चींटी हो वो निकल जाए। तो कुछ इस तरीके से हर बर्ड्स के अंदर जो है आपको धीरे धीरे से स्प्रे करना है ताकि जितने सारे चींटी है वो प्रॉपर निकल जाए और इसकी जो कली है वो जल्दी से खिल जाए। इसको अच्छे से पकड़ करके करेंगे स्प्रे। तो कुछ इस तरीके से स्प्रे करके जो है आप सबसे पहले जो चींटी है उसके अंदर उसको निकाल लीजिएगा ताकि इसकी जो कली है वो जल्दी से खिल जाए। क्योंकि अधिकतर देखा गया कि जो चींटी जो इसके अंदर जो अट्रैक्ट होते हैं वो इनके फूल के अंदर जो मिठास होता है उनके कारण से वो अट्रैक्ट होता है और वो जो है चींटी इसको बर्ड्स को इस तरीके से पकड़ करके जकड़ करके रखते हैं अपनी ओर, इसीलिए यह प्रॉपर तरीके से नहीं खुल पाता है।
अब दूसरी बात जो हम यहाँ पे करेंगे कि यदि आपके प्लांट में कुछ इस तरीके के पीले पत्ते हो जा रहे हैं और सूख जा रहे हैं पत्ते, तो उसका सॉर्ट आउट हम लोग कैसे करेंगे। ठंडी के मौसम में, सर्दी के मौसम में हमारे इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा ही डस्ट देखने को मिलता है, तो डस्ट से बचाने भी आपको इस प्लांट को पड़ेगा। जैसे कि आप देखेंगे किसी प्रकार के लीफ में यहाँ पे जो न्यू लीफ आता है उसमें काफ़ी सारे डस्ट हैं, तो इस डस्ट के वजह से कभी-कभी क्या होता है कि इस पत्ती के ऊपर ज़्यादा डस्ट जमा हो जाता है, तो उससे फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाता है, जिसके कारण हमारे पत्तियाँ और प्लांट जो है सूखने लगते हैं। तो आप क्या कीजिए, सुबह शाम जो है वाटर का स्प्रे करें, स्प्रे बोतल से, कुछ इस तरीके का स्प्रे बोतल से जो है आप अच्छे से अपने प्लांट को वॉश करें, ताकि इसके अंदर जो भी डस्ट हो, इसके पत्ते और लीफ में जो भी बर्ड्स के अंदर जो भी डस्ट हो वो अच्छी तरीके से निकल जाए और हमारा प्लांट जो है बिल्कुल अच्छे से फोटोसिंथेसिस कर पाए। क्योंकि ज़्यादा डस्ट हो, जमा हो जाने की वजह से हमारे जो प्लांट होते हैं वो फोटोसिंथेटिक्स की प्रक्रिया को स्लो कर देते हैं, जिससे कि प्रॉपर तरीके से हमारे प्लांट में फोटोसिंथेटिक्स नहीं होता और वो प्लांट्स धीरे-धीरे उनकी पत्तियां पीले पड़ करके सूखने लगते हैं और हमारा प्लांट डेड हो जाता है। तो इस तरीके से जो है आप हल्का फुल्का जो है पर डे अपने प्लांट को वाटर का स्प्रे जरूर दें। अब तीसरा बात आता है कि यहाँ पे हम लोग इनको क्या-क्या fertiliser डाल सकते हैं यदि हम गुलदाउदी लगाए हैं तो। तो मैं यहाँ पे यूज करता हूँ अपने प्लांट में कुछ इस तरीके का vermicompost. और vermicompost हर जो है पाँच से सात दिन में आप यदि इस तरीके का flowering प्लांट में देते हैं तो आपका जो फ्लावर होता है वो बड़े साइज में होता है और वो जो है बहुत जल्दी डेवलप करता है। तो इसकी थोड़ी सी मात्रा जो है हर पाँच से छः दिन में, सात दिन में जो है आप इसको अच्छी तरीके से डाल देंगे अपने प्लांट के अंदर। तो इससे क्या होगा कि आपके जो प्लांट जो सूख रहे हैं वो भी बच जाएंगे और इसका जो flowering है ज़्यादा देखने को मिलेगा और ये जल्दी से इसका बड्स ओपन भी होगा। तो इन सब टिप्स को फॉलो करके आप भी अपने घर पे ज़्यादा से ज़्यादा गुलदाउदी के फूल को पा सकते हैं। I hope अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। अगर इस टाइप का वीडियो पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.